नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं गुरु राशि परिवर्तन प्रभाव को लेकर। 1 मई 2024 दोपहर एक बजकर के सैंतालीस मिनट पर देवगुरु अपनी वर्तमान अग्नितत्वीय राशि मित्र राशि मेष राशि को छोड़कर दैत्य गुरु की साधारण राशि भूमि तत्वीय राशि वृषभ राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां कि वो 14 मई 2025 तक रहेंगे और इसके पश्चात मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। प्रिय दर्शकों, इस दौरान देवगुरु 9 अक्टूबर को मार्गी से वक्री हो जाएंगे वृषभ में ही और 4 फरवरी 2025 को वृषभ में ही पुनः वक्री से मार्गी होंगे। मेष से लेकर मीन लग्न और राशि के जातकों के लिए धन, शिक्षा, संतान, विवाह, मान सम्मान, ऊंचाई के कारक देवगुरु क्या प्रभाव लेकर के आ रहे हैं, देवगुरु का यह परिवर्तन आपके जीवन में कैसा परिवर्तन लाने जा रहा है, इस विषय पर हमारी बृहद चर्चा जारी है। प्रिय दर्शकों, आज तीसरा दिन और तीसरे दिन हम पुनः तुला, वृश्चिक, धनु इन तीन लग्न और राशि के जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति के इस गोचर को समझने का प्रयत्न करेंगे। प्रिय दर्शकों, प्रारंभ में ही बता दूं, देवगुरु बृहस्पति का यह जो गोचर वृषभ राशि में प्रारंभ होने जा रहा है, इस विषय को जरा हमें गहराई से समझने की आवश्यकता है। देवगुरु बृहस्पति की ये जो शुक्र की राशि है, साधारण राशि वृषभ, ये देवगुरु बृहस्पति के नैसर्गिक शत्रु ग्रह हैं। तो अपने शत्रु की राशि में गोचर कर रहा ग्रह साधारणतया देखा जाए तो बहुत अच्छा प्रभाव देने वाला तो नहीं माना जाएगा, परंतु वृषभ इस राशि की यदि हम चर्चा करें तो इसका जो निर्माण है वो जो तीन नक्षत्र हैं तो उसमें कृत्तिका, रोहिणी और मृगशिरा है। ये तीनों के तीनों नक्षत्र क्रमशः देखा जाए तो सूर्य, चंद्रमा और मंगल के हैं, जो देवगुरु बृहस्पति के मित्र होते हैं। तो नक्षत्र के दृष्टिकोण से देखा जाए तो देवगुरु बृहस्पति का यह गोचर बहुत बढ़िया है। तो वो कौन सी राशियां हैं जिनके लिए बहुत बढ़िया है और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें थोड़ा सावधान रहना है, चलिए बिना विलंब किए अविलंब चर्चा प्रारंभ करते हैं।
जैसा कि मैं प्रारंभ में ही बता देना चाहता हूं, तुला लग्न और राशि के जातकों के लिए जब मैं लग्न और राशि कह रहा हूं, आप मेरे पुराने दर्शक हैं तो जानते हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूं, लेकिन यदि आप मेरे नए दर्शक हैं तो आपको जान लेना चाहिए कि मैं किस तरह से इस राशिफल को आपके सम्मुख रखने जा रहा हूं। लग्न और राशि की चर्चा कहने का मतलब है कि आपको इस राशिफल को दो बार सुनना है। आप अपनी कुंडली को खोलिए और देखिए कि आपकी कुंडली के लग्न में कौन सी राशि है, उसके आधार पर भी इस राशिफल को सुनिए, और चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं उसके आधार पर भी इस राशिफल को सुनिए और दोनों का अनुपात निकालिए। यदि लग्न के लिए मैंने चर्चा बहुत श्रेष्ठ कही है और राशि के लिए चर्चा बहुत श्रेष्ठ नहीं कही है तो ये मध्यम होगा। दोनों के लिए मैंने अच्छा कहा तो उत्तम होगा और दोनों के लिए मैंने खराब कहा तो फिर ये अधम अथवा कष्टप्रदायक होगा। प्रिय दर्शकों, जैसे देवगुरु बृह-, देव दैत्य गुरु शुक्र सुख के कारक हैं, वैसे ही देवगुरु बृहस्पति धन के कारक हैं। धनात् धर्म, धन, धन धर्म और धर्म से सुख होता है। तो एक तरह से देखा जाए तो सुख के मूल में देवगुरु भी हैं, लेकिन इनका जो दिया हुआ सुख है वो साधना आराधना के मार्ग पर चलते हुए प्राप्त करने वाला सुख है। चलिए चर्चा प्रारंभ करते हैं। तुला लग्न और राशि के जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति का यह जो गोचर होने जा रहा है वो आपकी राशि से अष्टम में, आपके लग्न से अष्टम में होने जा रहा है। अष्टम भाव देखा जाए तो आकस्मिकताओं का तो है, गुप्त चीजों का है। तो गुप्त भाव में बैठकर के देवगुरु गुप्त साधना करने की बात अगर आप कर रहे हैं तो करिए, परंतु कोई गुप्त गलत कार्य कर रहे हैं तो उससे बचने की कोशिश करिए, नहीं तो आप मुसीबत में पड़ जाएंगे। मैं फिर दोहरा रहा हूं, आप कोई गुप्त साधना, कोई गुप्त शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं तो करिए, परंतु अगर आप कोई बुरा कार्य, गलत कार्य छुप कर किया जाए ऐसा कार्य कर रहे हैं जिसको आप समाज के सम्मुख खुलकर रख नहीं सकते, दिखा नहीं सकते, तो इससे बचिए, नहीं तो आप मुसीबत में पड़ेंगे। वैसे तो यह गोचर कई मामलों में आपको परेशानी में डालने वाला है, कोई ऐसी सूचना भी आपको मिलेगी जो आपके लिए कष्ट प्रदायक हो।
नौकरी पेशा लोगों के जीवन में भी कुछ रुकावटें, परेशानियां उत्पन्न होने वाली हैं। मनोवांछित सफलता को प्राप्त करने के लिए आपको लगातार संघर्ष करते रहना पड़ेगा। इस गोचर काल के दौरान जितना हो सके धार्मिक कृत्य करिए। धार्मिक कृत्य आपको अपनी ओर आकर्षित भी करेंगे। धार्मिक यात्राएं करिए, इससे आपको धन खर्च होगा लेकिन बड़ा लाभ हो सकता है। लेन देन के मामले में बहुत सावधानी बरतनी है। सोच समझ करके ही कोई कार्य करिए, किसी पर आंख बंद करके भरोसा मत करिए। यह गोचर बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। हालांकि एक बात बता दूं कि नौकरी में ट्रांसफर या प्रमोशन के लिए यदि आप प्रयत्नशील हैं तो ये दोनों एक साथ होने वाला है, यानी ट्रांसफर भी और प्रमोशन भी। एक और बात, कोई नया कार्य प्रारंभ मत करिए, जो आपके अधूरे कार्य हैं उन्हीं को पूरा करने का प्रयत्न करिए। सावधानी तो जरूरी है। देखिए, इसलिए नहीं कि ये तुला लग्न और राशि के जातकों के लिए देवगुरु अष्टम में संचरण करें, इसीलिए मैंने खराब इनका प्रेडिक्शन किया। कुछ चीजें बहुत अच्छी हैं। मैं हमेशा कहा करता हूं कि देवगुरु बृहस्पति की जो दृष्टि है वो जहां होंगे वहां से पांचवी, सातवीं और नौवीं दृष्टि डालेंगे, तो कुछ बहुत अच्छा भी है आपके लिए जिसे समझने की आवश्यकता है। पहले हम जान लेते हैं अष्टम के बारे में। देवगुरु अष्टम में गोचर कर रहे हैं तो कहां के स्वामी होकर के गोचर कर रहे हैं? तो ये आपके लिए तीसरे और षष्ठ के स्वामी बनकर के अष्टम में गोचर करने जा रहे हैं। तो कुछ मामलों में तो अच्छा भी है। स्वास्थ्य में परेशानियां अगर होंगी तो हो सकता है उससे बाहर निकलने का मार्ग भी आपको मिलेगा। यानी कुल मिलाकर के देखें तो ये आयुवर्धक है। अगर आपकी आपका सही समय पर इलाज हो जाए, सही इलाज डॉक्टर को मिल जाए और आपका इलाज करके आपको ठीक कर दे, तो ये आयुवर्धक माना जाएगा। तो ये तो अच्छा माना गया आपके लिए। एक और चीज सुनिए, यहां पर बैठे देवगुरु बृहस्पति पैतृक संपत्ति से भी लाभ कराते हैं, अचल संपत्ति से भी, और अचल संपत्ति दिलाते भी हैं, आकस्मिक धन लाभ भी खूब कराते हैं। हालांकि मैं फिर वही कहूंगा कि जो भी गलत रीति और गुप्त रीति से किए जाने वाले कार्य हैं, ऐसे कार्यों में जो कि गलत है, मैं फिर से कह रहा हूं, गुप्त रीति का मतलब जो गलत रीति से किया जा रहा हो, ऐसे कार्यों से आपको बचने की आवश्यकता है। बारहवें भाव पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि, यह अच्छी दृष्टि है, इससे आपको फायदा मिलेगा। क्या फायदा मिलेगा? मान लिया जाए कोर्ट कचहरी में कोई चक्कर आपका चल रहा है, कोई परेशानी है, वहां पर आपको राहत मिलेगी। अगर आप विदेश गमन के लिए प्रयत्नशील हैं, बात नहीं बन पा रही थी, ये काम आपका होगा। वहीं यदि बारहवें भाव पर गुरु की जो दृष्टि पड़ रही है, आप तीर्थ यात्रा करिए, धार्मिक यात्रा करिए। अगर व्यय होगा भी तो वो व्यय गलत नहीं कहा जाएगा, सही होगा, सही कार्यों में ही व्यय होगा, तो ये तो आपके लिए अच्छा है। वहीं देवगुरु की दृष्टि द्वितीय भाव पर पड़ेगी, ये धन का भाव है। धन भाव पर देवगुरु बृहस्पति का की दृष्टि का पड़ना, एक बात तो फाइनल है कि धन का अभाव नहीं होने देंगे। अब सुनिए, तुला राशि के जातकों के लिए वर्तमान समय में राशि से शनिदेव पंचम चल रहे हैं। पंचम शनि शनि का मैंने जितना भी हो सके फलादेश आपके सम्मुख रख रखा है कि यह समय आपके लिए कष्टप्रद है, परेशानियों में डालने वाला है। यहां पर देवगुरु बृहस्पति का आपकी राशि से अष्टम में बैठ करके दूसरे भाव को देखना, धन भाव को देखना आपके लिए बहुत श्रेष्ठ है। कम से कम धन से संबंधित कोई परेशानी नहीं आने देंगे, क्योंकि शनिदेव की जो दृष्टि पड़ रही है वो लाभ और साथ ही साथ आपके धन भाव पर ही पड़ रही है। तो धन के कारण जो परेशानी से आप जूझ रहे थे उसमें आपको राहत मिल जाएगी। गौर करिए तो एक जगह से आपको सुरक्षित कर दिए, शनिदेव के द्वारा जो कष्ट आपको मिल रहा था उसमें से एक बहुत बड़े कष्ट से देवगुरु ने आपको बचा लिया। अब बाकी देवगुरु की दृष्टि जो पड़ेगी, यहां पर बैठे देवगुरु दृष्टि डालेंगे अपनी नवी दृष्टि, और जो अपनी नवी दृष्टि डालेंगे तो वो आपके लिए अच्छा होगा। भूमि, भवन, वाहन, इनसे संबंधित जो भी आपके कार्य हैं वो कार्य पूर्ण होंगे। माता के स्वास्थ्य में कोई परेशानी चली आ रही थी वो परेशानी दूर होगी। गृह कलह से आप किसी तरह से भी परेशान थे तो वो परेशानी दूर होगी। घर का वातावरण बहुत अच्छा होगा, मित्र से सहयोग मिलेगा, समाज में मान सम्मान की वृद्धि होगी। प्रिय दर्शकों, देखिए एक बात बता देना चाहता हूं, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि प्रथम दृष्टया तुला के जातकों के लिए यह गोचर अच्छा नहीं है। यह हुआ प्रथम पक्ष। अब दूसरा पक्ष कहता है कि देवगुरु के पास जो तीन विशेष दृष्टियां हैं उन दृष्टियों से जातक को फायदा होगा। गोचर कुंडली में एक परेशानी और चल रही शनिदेव के कारण, मैं समझता हूं कि उस परेशानी से यदि देवगुरु रक्षा कर रहे हैं तब तो यह आपके लिए बहुत अच्छा समय माना जाना चाहिए। हां, गुरु का स्वयं जिस स्थान में निवास होने जा रहा है उस भाव से कोई अच्छा रिजल्ट, भौतिक रिजल्ट, अगर हम भौतिक रिजल्ट की चर्चा करें तो अच्छा नहीं है, लेकिन वही आध्यात्मिक बात करें, यदि आपको इस गोचर काल के दौरान सदगुरु की तलाश है, आप चाहते हैं कि आपको अपने आपका गुरु मिल जाए जिनसे आप दीक्षा इत्यादि ग्रहण कर सकें, बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया है। किसी ऐसे गुरु की तलाश में हैं जिसको पा करके आपका आगे का मार्ग प्रशस्त हो, तो वो गुरु आपको प्राप्त होने जा रहे हैं इस गोचर काल के दौरान। अब मैं आपको बताता हूं कि कौन सा उपाय करिए, किस तरह का उपाय करिए जिससे यह गोचर आपको राहत दे, इस गोचर से आपको फायदा मिल जाए। सबसे पहली बात समझिए, देवगुरु की दृष्टि जो इन तीन भावों पर पड़ रही है, इससे अच्छा अगर रिजल्ट चाहते हैं कि एकदम अच्छा रिजल्ट मिले, तो पहला पॉइंट आप नोट करिए कि व्यर्थ का व्यय, गलत कार्यों पर व्यय, अय्यासी पर व्यय। और याद रखिए मैंने क्या कहा कि वो सभी गुप्त कार्य जो गुप्त रीति से किए जा रहे हों, ऐसे कार्यों से आपको बचना है। ये नंबर वन पॉइंट हुआ। इन पर व्यय नहीं करना है। गुरु की दृष्टि द्वितीय भाव पर पड़ रही है तो गलत खान पान, गलत आहार व्यवहार, और साथ ही साथ गुरु की दृष्टि नवम भाव पर पड़, चतुर्थ भाव पर पड़ रही है, भले वो नीच भाव पर दृष्टि है, परंतु गलत संगति, गलत मित्रता, गलत लोगों के साथ संगति करने से आपको बचना ही होगा। ये अगर आपने कर लिया तो आप नौकरी पेशा हो, व्यापारी हो, विद्यार्थी हो, आप किसी भी सेक्टर से जुड़े हुए हों, बड़ा या छोटा, छोटा बड़ा कोई भी आपका काम हो, यह गोचर शांति से निकलेगा, किसी तरह की कोई चिंता नहीं, बल्कि कोई परेशानी होगी उससे राहत मिलेगी। और उपाय के तौर पर पंचमुखी यदि रुद्राक्ष है आपके पास तो वो धारण कर सकते हैं। गाय का घी अगर है आपके पास तो वो दान भी कर सकते हैं। गाय के घी का दिया जला करके भगवान श्री हरि विष्णु का ध्यान करिए, भगवान विष्णु का मंत्र जप करिए, या फिर आप गुरु के बीज मंत्र का जप करिए, इससे आपको फायदा मिलेगा। देव, ब्राह्मण, गो, गाय, इन सब का सम्मान करिए, इनकी सेवा करिए, तो यह गोचर निश्चय ही आपको कष्ट से उबारेगा, परेशानियों से बाहर निकालेगा। वृश्चिक लग्न और राशि के जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति का यह गोचर जो कि 1 मई 2024 को होने जा रहा है, यह गोचर आपके जीवन में कैसा परिवर्तन लेकर के आ रहा है, कैसा प्रभाव लेकर के आ रहा है, आइए इस विषय को हम भली भांति जान लें। प्रारंभ में ही बता दूं, जैसा आपने सुना, मैंने लग्न और राशि शब्द का इस्तेमाल किया। यदि आप मेरे पुराने दर्शक हैं तब तो आपको पूछना ही नहीं, आप जानते हैं। नए दर्शक हैं तो ये जान लीजिए कि इस गोचर को आपको दोनों के ही आधार पर देखना है, यानी लग्न के आधार पर भी और राशि के आधार पर, दोनों के। कैसे समझना है इसको, तो जैसा कि आपको मैं कहा करता हूं कि लग्न और राशि दोनों राशिफल को आपने सुन लिया। अगर दोनों अच्छा है तो ये अति उत्तम गोचर है आपके लिए, दोनों खराब है तो अधम है, एक अच्छा एक बुरा तो मध्यम है। इसी तरह से अनुपात निकाल लीजिएगा आप। प्रिय दर्शकों, आप जानते हैं देवगुरु बृहस्पति के पास उनकी तीन दृष्टियां हैं। एक, नंबर दो, देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि जो है अमृतमय दृष्टि कही गई है। एक बात और जिसे आपको समझना चाहिए प्रिय दर्शकों, शुक्र सुख के कारक ग्रह हैं, लेकिन देवगुरु बृहस्पति को यदि देखें तो ये धन के कारक ग्रह हैं। तो नीति शास्त्र कहता है, शास्त्र कहता है कि धन, धन से धर्म और धर्म से ही सुख होता है, यानी सुख के मूल में ही देवगुरु बृहस्पति हैं। अब शुक्र जो हैं वो भौतिक सुख ये न केन प्रकारेण दिलाने वाले हैं, परंतु देवगुरु बृहस्पति ये न केन प्रकारेण सुख नहीं दिलाते, वरन वो सुख को सही मार्ग से जातक को दिलाते हैं। प्रिय दर्शकों, इस गोचर काल के दौरान देवगुरु बृहस्पति वृषभ राशि में गोचर करेंगे, परंतु वृषभ राशि में जो तीन नक्षत्र हैं वो नक्षत्र क्रमशः सूर्य, चंद्रमा और मंगल के हैं। आइए जान लें कि देवगुरु बृहस्पति का यह गोचर वृश्चिक राशि के जातकों के लिए, जो कि आपकी राशि से सप्तम में होने जा रहा है, कैसा प्रभाव लेकर के आ रहा है। अब देखा जाए तो देवगुरु बृहस्पति का आपकी राशि से सप्तम में गोचर करना कई तरह से आपके लिए यह सफलता प्रदायक है। देवगुरु आपके लिए देखा जाए तो धन और साथ ही साथ पंचम के स्वामी होकर के सप्तम में गोचर करेंगे। फलतः यह गोचर विवाह और संतान इन दोनों ही सुखों को आपको विशेष रूप से दिलाने वाला है। धन संबंधी मामलों में विशेष सफलता, धन का सुख, जीवन साथी का सहयोग ये आपको प्राप्त होगा। यह गोचर आपको हर तरह से सफलता दिलाने वाला है। पार्टनरशिप में यदि आप काम करते हैं तो यह गोचर बहुत बढ़िया है। जो लोग पार्टनरशिप में काम करना चाहते हैं उनके लिए भी समय बहुत बढ़िया है। वाणी की बात करें तो उसमें मिठास तो आएगी ही आएगी, क्योंकि द्वितीय भाव के स्वामी बने देवगुरु सप्तम में गोचर करेंगे, वाणी में मिठास अवश्य लाएंगे। आप अपनी बुद्धिमत्ता के दम पर हर जगह मान सम्मान अपना बढ़ाएंगे। देवगुरु का इस गोचर काल के दौरान वृषभ में रहना बढ़िया है। यात्रा से लाभ, सामाजिक मान सम्मान का लाभ, इस गोचर में अचानक धन लाभ। हालांकि खान पान में रुचि बढ़ने वाली है, पर पेट का ख्याल रखना बेहद आवश्यक होगा। भरपूर आनंद लेंगे आप कुल मिलाकर के इस समय का। यह समय हर तरह से आपके लिए बढ़िया है, हर तरह से। आइए एक बार जरा मैं बोर्ड पर आपको इस गोचर को समझाने का प्रयत्न करता हूं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए वर्तमान समय में शनि की ढैया चल रही है, क्योंकि शनिदेव इस समय आपकी राशि से यहाँ चतुर्थ में चल रहे हैं। इस ढैया के कारण थोड़ी मानसिक अशांति और परेशानी तो है ही, क्योंकि इनकी दृष्टि लग्न पर पड़ने के कारण हर कार्य में देरी हो जाना। परंतु अब जरा समझिए, देवगुरु का सप्तम में गोचर वैसे तो ये बहुत बढ़िया हुआ, हर तरह से आपके लिए बहुत बढ़िया केंद्र में हुए। अब यहां बैठे देवगुरु की दृष्टि लाभ भाव पर होगी, आपके व्यक्तित्व पर होगी और साथ ही साथ आपके पराक्रम भाव पर होगी। इन तीनों ही भावों पर देवगुरु बृहस्पति की जो दृष्टि पड़ेगी, इस दृष्टि का जो सबसे श्रेष्ठ प्रभाव निकल करके आएगा, इन क्षेत्रों से आपको सहयोग मिलने लगेगा। जी हां, इन क्षेत्रों से आपको सहयोग मिलने लगेगा। और वो क्षेत्र कौन-कौन है? तो यदि देवगुरु बृहस्पति की बात करें तो बड़े भाई बहन के कारक हैं, तो बड़े भाई बहनों से सहयोग मिलने लगेगा। तीसरा भाव छोटे भाई बहनों का है तो उनसे भी आपको सहयोग मिलने लगेगा। और सबसे बड़ी बात देखिए, आपको सहयोग कब मिलता है? आपको सहयोग तब नहीं मिलता जब आप सहयोग के आकांक्षी हो। आपको सहयोग तब मिलता है जब आपको सहयोग बिल्कुल नहीं चाहिए होता है। यही है प्रकृति का खेल। और इस गोचर काल के दौरान आपको सहयोग की आवश्यकता नहीं होगी, फलतः सहयोग मिलने लगेगा, आपके अपने आपके साथ ही आपको खड़े दिखाई पड़ेंगे। अब चूंकि ये जो व्यक्तित्व पर देवगुरु की दृष्टि पड़ेगी, इसका बड़ा अद्भुत कमाल है। आपका व्यक्तित्व बड़ा अद्भुत हो जाएगा। ज्ञान में वृद्धि, शिक्षा में वृद्धि, आपकी बुद्धिमत्ता में वृद्धि, जो भी काम आप हाथ में लेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। समाज में मान सम्मान की वृद्धि, और तो और आपका रुतबा बढ़ने वाला है। घर छोटा था तो बड़ा होने वाला है।
लोगों की नजर में आपका पद और कद दोनों इतना ऊंचा होने जा रहा है कि आप बस यूं समझ लीजिए कि ये सभी लोग जो आपके करीब अगर ना आ रहे थे तो आएंगे अब, तो बहुत बढ़िया है ये। अब देवगुरु बृहस्पति यहां सप्तम में बैठ करके पार्टनरशिप वाले जितने भी कार्य हैं उसमें सफलता दिलाएंगे, दाम्पत्य सुख दिलाएंगे, जीवन साथी का सहयोग दिलाएंगे, जीवन साथी का विशेष साथ आपको मिलने लगेगा। सबसे बड़ी बात आपके जीवन काल के लिए और क्या चाहिए, यानी घर से आप पूरी तरह से संतुष्ट हुए, घर का साथ मिलने लगे, घर का अपनापन मिलने लगे, अपनों का साथ मिलने लगे, इसके अलावा और क्या चाहिए। तो ये पहला पॉइंट है जो आपके लिए सर्वश्रेष्ठ है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि लाभ भाव पर होगी, फलतः धनागमन के माध्यम खुल जाएंगे। अब जरा समझिए कि जब धन आने लगता है तो फिर वो लोग भी आने लगते हैं जो आपके कहे कहने के लिए अपने हैं, वो सब अपने आप से जुड़ने लगते हैं। तो ये अच्छा है। देवगुरु बृहस्पति का लाभ भाव पर दृष्टि पड़ जाना ये बहुत बढ़िया है। समाज में मान सम्मान में वृद्धि, और तो और किसी भी तरह के रोग इत्यादि से ग्रसित थे उससे आपको मुक्ति मिलेगी। धनागमन, धन संचयन, सब कुछ। तीसरे भाव पर इनकी दृष्टि पड़ेगी। छोटे भाई बहन के साथ संबंध में यदि कहीं कोई परेशानी आ गई थी वो दू-, वो दूर होगी। छोटे भाई बहनों से विशेष सहयोग की प्राप्ति होने लगेगी। और तो और पड़ोसियों का भी संबंध आपसे इस समय सुधर जाएगा। ये सब कुछ अच्छा है। अब यहां देखिए, देवगुरु का की दृष्टि जो है कहीं से भी संतान भाव पर नहीं है, परंतु चूंकि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके व्यक्तित्व पर होगी और सप्तम भाव जो कि जीवन साथी का भाव है, तो देवगुरु उनको बल प्रदान करेंगे। फलतः जितने भी वृश्चिक लग्न और राशि के जातक हैं उनके लिए दाम्पत्य और संतान दोनों ही सुख इस गोचर काल के दौरान आपको प्राप्त होने जा रहा है। तो इस सुख से आप अगर वंचित हैं तो इसके लिए आपको प्रयत्न शुरू कर देना चाहिए। यानी अगर अविवाहित, अविवाहित हैं तो घर परिवार को इसी समय प्रयत्न करना शुरू कर देना चाहिए। अगर वो प्रयास करेंगे तो शीघ्रातिशीघ्र स्थिति बनेगी। यदि आप संतान विवाहित हो चुके हैं, लंबा समय बीत रहा है, विवाह संतान के लिए प्रयत्नशील हैं, तो अब समय आ चुका है। अगर कोई दिक्कत है तो आप मेडिकल साइंस का भी सहारा लीजिए और गर्भाधान के लिए बहुत उत्तम समय माना जाएगा। सबसे जो जरूरी चीज इस गोचर काल के दौरान निकल करके आपके लिए आ रही है वो है आपका व्यक्तित्व। उसको क्यों मैं बेहतर कह रहा हूं, सुनिए। शनिदेव की दृष्टि अभी 25 मार्च तक, ध्यान से समझिए, तो 25 मार्च तक, 14 मई को 25 में देवगुरु बृहस्पति भी राशि परिवर्तन करके मिथुन में जाएंगे, लेकिन 25 के मार्च तक शनिदेव जो है अभी कुंभ में ही संचरण कर रहे हैं। तो शनिदेव की दृष्टि जो पड़ रही है आपके व्यक्तित्व पर, तो ये हर कार्य को डिले करने का काम करेंगे, कोई भी काम वक्त पर आपका नहीं होने देंगे। अब देवगुरु की दृष्टि से यही सफलता आपको मिलेगी, काम भी वक्त पर होगा, दिमाग भी आपका खूब तीव्र चलेगा, जो भी काम आप लेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। तो कहां अभी आप जूझ रहे थे कि मेरा तो कोई काम ही समय पर नहीं हो रहा है, अब वो सारे काम वक्त पर होंगे।
और तो और इन दोनों ग्रहों की दृष्टि का आपके व्यक्तित्व से जुड़ना आपको अभूतपूर्व बनाएगा। तो यह गोचर वृश्चिक के जातकों के लिए लग्न और राशि दोनों के लिए अत्यंत श्रेष्ठ सिद्ध होने वाला है। हर तरह से यह गोचर आपके लिए फायदा देने वाला है। नौकरी पेशा बहुत बढ़िया है, सरकारी नौकरी करने वाले हैं, प्राइवेट सेक्टर से जुड़े हुए हैं, यह गोचर आपके लिए अति उत्तम दिखाई पड़ रहा है। वहीं यदि बात व्यापारियों की करें तो व्यापारियों के लिए सर्वश्रेष्ठ है। पार्टनरशिप के जितने भी काम है वो कर सकते हैं। अकेले भी आप अपना कोई व्यापार शुरू करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं, व्यापार के लिए बहुत बढ़िया है। चाहे आप छोटे व्यापारी हो या बड़े व्यापारी, आप अपने व्यापार पर बस फोकस करने की तैयारी शुरू करिए, बहुत बढ़िया है। एक और बात, जितने भी ऐसे लोग हैं जो वाणी का इस्तेमाल करते हैं, यानी उनका काम बात बेचना है, वकील, ज्योतिषी, डॉक्टर, यानी कंसल्टेंसी बेचने वाले लोग, कथावाचक, सब के लिए यह गोचर बढ़िया। गुरु की दृष्टि धन भाव पर नहीं है, परंतु धन भाव भाव और पंचम के स्वामी बनकर सप्तम में बैठे गुरु की दृष्टि आपके व्यक्तित्व पर होगी, जो कि बहुत ही अच्छा है। पैतृक संपत्ति को लेकर के किसी भी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी इत्यादि थी वो दूर होगी। और तो और पत्नी के सहयोग से या जीवन साथी के सहयोग से, पति के सहयोग से पैतृक संपत्ति में किसी भी तरह की कोई परेशानी आ रही हो अथवा आप कदम ही न उठा पा रहे हो, तो अब कदम उठाएंगे और पैतृक संपत्ति का विभाजन भी सही सही होगा। बाकी विद्यार्थियों के लिए भी यह गोचर बहुत उत्तम दिखाई पड़ रहा है। शिक्षा के क्षेत्र में आपकी सफलता, आपकी, आपका विकास हर तरह से दिखाई पड़ रहा है। तो कुल मिलाकर के देखें तो वृश्चिक लग्न और राशि के जातकों के लिए यह गोचर अति उत्तम है। इस समय को और उत्तम बनाने के लिए पहले तो हनुमान जी की आराधना करते रहिए, घर में हवन आदि, पूजन आदि कृत्य करिए, अनुष्ठान करिए। देखिए, कोई बड़े अनुष्ठान की आवश्यकता नहीं होती। सत्यनारायण भगवान की कथा तो पूर्णिमा के दिन कर सकते हैं, ये कर लीजिए। घी का दिया जलाइए, इससे वातावरण भी अच्छा होता है और घर का वातावरण खुशियों भरा होगा। तो घी का दिया जलाइए, फिर यह गोचर आपके लिए हर तरह से उत्तम सिद्ध हो जाएगा। धनु लग्न और राशि के जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति का यह गोचर जो कि 1 मई 2024 को दोपहर एक बजकर के सैंतालीस मिनट पर होने जा रहा है, कैसा प्रभाव लेकर के आ रहा है? देखा जाए तो यह गोचर आपकी, आपके लग्न और आपकी राशि से षष्ठ में होने जा रहा है। प्रारंभ में ही बता दूं कि जैसा आप सुन रहे हैं, मैं लग्न और राशि दोनों ही बातों को कह रहा हूं। इसको लेकर के संशय में पड़ने की आवश्यकता नहीं है। यदि आप मेरे पुराने दर्शक हैं तो जानते हैं मैं क्या बता रहा हूं आपको, और यदि आप मेरे नए दर्शक हैं, नहीं जानते कि मैं क्या कह रहा हूं तो जान लीजिए।
आपको दोनों ही राशि, राशियों को देखना होगा, लग्न को भी सुनिए और राशि को भी। यदि आप धनु लग्न और धनु राशि के हैं तब तो केवल यह राशिफल अकेले बिल्कुल आपके लिए, दूसरा कुछ आपको नहीं सुनना। परंतु यदि आपका लग्न अलग है, राशि अलग है, ज्यादातर लोगों का होता है, तो आपको दोनों ही सुनना है और अनुपात निकालना है। यदि दोनों अच्छा है तो यह समय बेहद अति उत्तम कह लीजिए अपने लिए, अगर दोनों खराब है तो बेहद अधम कष्टदायी होगा, और एक अच्छा एक खराब तो मध्यम होगा। प्रिय दर्शकों, खराब की जहां तक बात आए तो मैं आपको बताते चलूं कि देवगुरु बृहस्पति के पास तीन दृष्टियां हैं और इनकी दृष्टियों को अमृतमयी दृष्टि कही गई है। अब सीधी सी बात है कि कहीं भी ये बैठेंगे वहां से इनकी तीनों दृष्टियां, तीनों की तीनों तो खराब हो नहीं सकती और दृष्टियां इनके लिए बेहद शुभ है। तो आपको यही सुनने को मिलेगा कि आपको ऐसा लगेगा कि हर राशि में अच्छी बात हो रही है। ऐसा नहीं है, वो जहां बैठ रहे हैं वहां से प्रभाव विशेष रूप से देखा जाएगा कि वो कैसा प्रभाव आ रहा है। चलिए अविलंब चर्चा प्रारंभ करते हैं। धनुलग्न और राशि के जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति का ये जो गोचर होने जा रहा है आपकी राशि से षष्ठ में होने जा रहा है। अब देवगुरु की षष्ठ में उपस्थिति, इसका जो प्रभाव है वो आपके स्वास्थ्य पर पड़ेगा, शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, और तो और पेट से परेशान रहेंगे। और पेट से जब आप परेशान रहेंगे तो समझ लीजिए कि हर तरह से परेशान रहेंगे। कुछ ऐसी विषम परिस्थितियां भी उत्पन्न होंगी जहां आपको बहुत धैर्य का सहारा लेना होगा, धैर्य से काम लेना होगा, तनाव से बचना होगा। इस गोचर काल के दौरान आपके शत्रु भी आपको परेशान कर सकते हैं, तो वहीं आपके अपने परिवार के सदस्य ही आपके विरुद्ध खड़े हो सकते हैं, जहां की पारिवारिक कलह देखने को आपको मिलेगा। बैंक loan इत्यादि को लेने के लिए यह गोचर बहुत बढ़िया है। प्रतियोगी परीक्षाओं में भाग लेने के लिए यह गोचर बहुत बढ़िया है। बाकी नई नौकरी की तलाश में हैं तो निश्चिंत रहिए, निश्चित रूप से आपको नौकरी मिलेगी। प्रतियोगी परीक्षा में अवश्य ही सफलता मिलेगी। मेहनत और लगन के साथ काम करेंगे तो इस गोचर को आप अपने पक्ष में कर सकते हैं। मैं आपको बताते चलूं कि जीवन के लगभग हर क्षेत्र से लाभ तो मिलेगा, लाभ में कोई प्रश्न चिन्ह नहीं है, परंतु संघर्ष भी मिलेगा। इस संघर्ष को करने के लिए आप तैयार हो जाइए। आइए मैं यहां बोर्ड पर आपको समझाता हूं। देवगुरु बृहस्पति का यह गोचर जो कि आपके लग्न और राशि के स्वामी होकर के षष्ठ में गोचर करने जा रहे हैं, साथ ही साथ आपके चतुर्थ भाव, ये जो चौथा भाव है ये आपके सुख का भाव है, ये आपके माता का भाव है, ये आपके मित्र का भाव है, ये जनता का भाव है। लग्न से और यहां देखा जाए तो चंद्र कुंडली के आधार पर और लग्न के आधार पर अगर देखें तो लग्न से आपके व्यक्तित्व की चर्चा होती है कि आपका स्वभाव क्या है, आपकी सोच कैसी है।
इन सबके स्वामी बने देवगुरु षष्ठ में गोचर करेंगे। अब आप जानते हैं कि षष्ठ में गोचर को बहुत अच्छा नहीं कहा जाता, परंतु प्रिय दर्शकों, आप जानते हैं कि देवगुरु बृहस्पति धन के कारक हैं। अब मैंने कुछ दिन पूर्व आपको बताया था धन त्रिकोण के बारे में, तो धन त्रिकोण का ये नवम है। असल में देखा जाए तो यहाँ देवगुरु बृहस्पति को अच्छा तो नहीं कहा गया, लेकिन इनके कुछ बहुत अच्छे प्रभाव भी हैं जो आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले तो ये जानिए कि इस गोचर काल के दौरान जबकि देवगुरु बृहस्पति वृषभ राशि में गोचर करेंगे, वृषभ इनके नैसर्गिक शत्रु ग्रह की राशि है, शुक्र की राशि, शुक्र के ये नैसर्गिक शत्रु हैं, परंतु इस राशि के अंतर्गत जो नक्षत्र हैं वो सूर्य, चंद्रमा और मंगल के हैं, जो इनके मित्र के हैं। यानी बाह्य तरफ से देखें, बाहर से देखें तो यह गोचर तो कष्टदायी है, लेकिन अंदरूनी तौर पर देखें तो यह गोचर अच्छा है। जैसा कि आपने अभी सुना कि यदि बैंक से loan लेने का प्रयत्न कर रहे हैं तो आपके लिए अच्छा है, यहां पर काम आपका बन रहा है। स्वास्थ्य में यदि परेशानी आ रही है तो ठीक है, आएगी, लेकिन उससे सुरक्षा का मार्ग भी आपको मिलेगा। अब आइए जरा समझिए इस बात को। देवगुरु बृहस्पति का षष्ठ में गोचर करना, निसंदेह इस गोचर काल के दौरान आप शत्रु पीड़ा से पीड़ित हो सकते हैं, रोग से पीड़ित हो सकते हैं, लेकिन एक बात याद रखिएगा कि रिजल्ट अंततोगत्वा जो भी आएगा वो आपके पक्ष में आएगा, चाहे वो रोग हो, रिपु हो, ऋण हो, अंततोगत्वा जीतेंगे आप ही, सबसे जीतेंगे आप। एक और बात, ये भाव जो है प्रतियोगिता का है। आप किसी भी फील्ड में हैं, अगर प्रतियोगिता जीवन काल में चल रही है, जैसे अगर देखें तो राजनीति का समय, राजनीतिक माहौल गर्म है, चुनाव का समय, तो यहां पर देवगुरु बृहस्पति का यहां पर पढ़ोना, यानी अगर आप धनु लग्न और राशि के नेता हैं तो समझ लीजिए कि आपकी प्रतियोगिता यानी परीक्षा तो कड़ी होगी, नो डाउट कि परीक्षा तो कड़ी होने वाली है, लेकिन ये परीक्षा आपके पक्ष में होगी, जीत मिलेगी आपको। तो फाइट करते रहिए, लड़ते रहिए, संघर्ष करते रहिए। अब देवगुरु की हम पांचवी दृष्टि की चर्चा करते हैं जो कि अत्यंत श्रेष्ठ है। नौकरी में ट्रांसफर चाहते हैं, नई नौकरी चाहते हैं, नौकरी में प्रमोशन चाहते हैं, यह गोचर बहुत बढ़िया है। प्राइवेट सेक्टर से जुड़े हुए हैं, सरकारी नौकरी से जुड़े हुए हैं, यह गोचर बहुत बढ़िया है। मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब कर रहे हैं, विदेश गमन के लिए प्रयत्नशील हैं, तो देवगुरु बृहस्पति की सातवीं दृष्टि विदेश भाव पर है। कर्म पर और विदेश पर दृष्टि पड़ना ये बहुत अच्छा है। जो लोग नौकरी के थ्रू विदेश जाना चाहते हैं, जो अपने व्यापार के थ्रू विदेश जाना चाहते हैं, व्यापार विदेश से जुड़कर के करना चाहते हैं, बहुत बढ़िया। इस गोचर काल के दौरान की जाने वाली यात्राएं भी आपके लिए बेहद लाभप्रद सिद्ध होने वाली। हालांकि यात्रा सावधानी के साथ, यानी अगर स्वयं वाहन संचालित कर रहे हैं तो आपको सावधानी बरतनी होगी, वाहन चलाते समय सावधान नहीं रहेंगे तो दुर्घटना की संभावना है। तो अब समझ, जैसा कि आपने देखा कि देवगुरु की इस दृष्टि प्रभाव के कारण नौकरी में पदोन्नति तो है ही, विदेश जाने के लिए यदि आप लंबे समय से प्रयास कर रहे थे तो आपका ये काम अवश्य बनता दिखाई पड़ रहा है। और देवगुरु बृहस्पति की जो नौवीं दृष्टि पड़ रही है वो धन भाव पर पड़ रही है। अब जरा गौर करिए तो ये धन त्रिकोण के लग्न को, धन त्रिकोण के पंचम को और धन त्रिकोण के नवम में स्वयं बैठे हुए हैं। यहां से बैठकर के ये वैराग्य त्रिकोण के नवम को देख रहे हैं। बड़े ध्यान से समझिएगा, ये गोचर बड़ा कमाल का है आपके लिए। वैराग्य त्रिकोण के नवम धनु राशि के जातकों को भी वर्तमान में ढैया साढ़े साती नहीं है, परंतु इस समय शनिदेव आपकी राशि से तीसरे भाव में चल रहे हैं, चतुर्थ में आने की तैयारी में है 2025 के मार्च के बाद, तो ढैया लगेगी आपको। अब इस ढैया से खैर जितना आप देवगुरु जब तक सहयोग कर सकते हैं करेंगे, इसके बाद वो मिथुन में पहुंच पहुंचेंगे, वहां भी उनकी मैं चर्चा करूंगा, लेकिन वहां तो सहयोग होगा। यहां से देवगुरु धन भाव पर दृष्टि डालेंगे और धन के पंचम पर डालेंगे, तो ये सही समय है आपके अपने धन के सदुपयोग का, धन के विकास का। अर्जित तो होगा ही धन, धन को सही जगह इन्वेस्ट कर सकते हैं, अचल संपत्ति इत्यादि में लगा सकते हैं। विदेश में प्रॉपर्टी खरीदने का यदि विचार कर रहे हैं तो यह गोचर बहुत बढ़िया है आपके लिए। इस गोचर काल के दौरान आपकी ये कामना पूर्ण होने वाली है। और सुनिए, षष्ठ के देवगुरु बृहस्पति जब दृष्टि डालेंगे द्वितीय भाव पर, तो पैतृक संपत्ति यदि है, अचल संपत्ति, जिसको लेकर के किसी भी तरह का कोई विवाद है और आप चाहते हैं कि ये विवाद मसला हल हो जाए, तो समझ लीजिए यह गोचर अति उत्तम है। मसला हल होगा, अचल संपत्ति का विभाजन हो सकता है, आप उसको बेचना चाहें, उसको बेच करके और प्रॉपर्टी खरीदना चाहें, ये सारा काम आपका बनता दिखाई पड़ रहा है। अब समझिए, यह गोचर सबसे ज्यादा बढ़िया विद्यार्थियों के लिए है। वो सभी विद्यार्थी जो किसी भी तरह की सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यह गोचर अति उत्तम है। वो सभी विद्यार्थी जो किसी भी तरह की प्रतियोगी परीक्षा में भाग ले रहे हैं उनके लिए यह गोचर बहुत बढ़िया है। वो सभी लोग जो हार्ड वर्कर हैं और केवल और केवल पुरुषार्थ में भरोसा करते हैं, जोखिम लेने में भरोसा करते हैं, रिस्क लेने में भरोसा करते हैं, उनके लिए यह गोचर बहुत बढ़िया है। नौकरी व्यापार बहुत बढ़िया है। विदेश से जुड़कर के जो लोग काम कर रहे हैं उनके लिए बहुत बढ़िया है। नौकरी करने वालों के लिए भी बहुत बढ़िया है। नौकरी में ट्रांसफर, पदोन्नति, प्रमोशन के योग साफ-साफ दिखाई पड़ रहे हैं। तो कुल मिलाकर के बढ़िया। विद्यार्थियों के लिए कह चुका हूं सबसे बढ़िया है। दाम्पत्य जीवन, प्रेम संबंध, ये सब कुछ ठीक-ठाक दिखाई पड़ रहा है, यहां पर कहीं कोई परेशानी नहीं है। वाणी पर नियंत्रण रखना होगा, बोलने से पहले जरा सोच समझ करके बोलना होगा। सत्य बोलिए, परंतु कड़वा सत्य मत बोलिए जो लोगों को चुभ जाए। और इस गोचर काल के प्रभाव को और श्रेष्ठ बनाए रखने के लिए केसर का तिलक लगाइए, केसर का सेवन करिए, केले के वृक्ष की पूजा गुरुवार के दिन करिए, पीला पदार्थ आप इस्तेमाल भी करिए, चाहे तो ब्राह्मण इत्यादि को दान भी करिए, इससे भी आपके गुरु में और बल आएगा। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो धनुराशि के जातकों के लिए थोड़ी सावधानी जिसमें खान पान पर नियंत्रण जरूरी है, अन्यथा स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी आ सकती है। इस बात का आपको ख्याल रख लेना है। बाकी यह गोचर अच्छा रहेगा आपके लिए। प्रिय दर्शकों, अब बाकी के तीन लग्न और राशियों की चर्चा बच जाती है, मकर, कुंभ और मीन की, जिनकी चर्चा लेकर के मैं कल आपके सम्मुख उपस्थित होऊंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।